तभी मित्रों को नमस्कार रामरा मित्रों स्वागत आपका रायथान यूटूब चैनल पर देखिए आज यह हम लोग विश्य बात करने जा रहे हैं वे हैं राजस्तान की परमुग भामाशा आप मित्रों कंशूज होते हो कि कौन सा भामाशा कौन सा कहलाता है मैं यहां पू भामाशा के बात करेजिक तो कहाने जहां से प्रारंश्व होती है महाना परताप कुंबलगड़ का रजाते हैं और कुंबलगड़ग हुद के बाद में उनकी इस्तिति आर्थ इस्तिति बेहत कमजोर हो गई बहुत से सैनिक छोड़ के जाने लगे अब भूत बड़ी समझ्या गई तो साब एक मेवार का दानवीर निकल के आया उसका नाम है भामाशा भामाशा ने महाना परताप को दान दिया करनल जैम्स्टोर ने उन्हें मेवार का द अपने प्रधानमंतरी महसानी के इस्तान पर भामाशा ने मेवार का करण का ने उस भामाशा की पद्वी को बनाये रखते हुए उनके यादगार को बनाये रकते हुए उनके दानवीर की पैचान रखने अब साफ अमर्चंद बांठीया हुआ कहानी सुनते जाना आप मर्चंद बांठीया हुआ अमर्चंद बांठीया का जनम 1793-ी का नachen होता है है यह अपने पिता के साथ गवालियर चल जाते हैं और गुवालियर में व्यावशाय करते हैं तो इन्हें वहाँ नगर स्रेट के नाम से जाने-जाने लगा मेरे मित्रो 1857 किरांटी होती है 1857 किरांटी में जहांसी किरांटी और अंड किरांटी वीरे उनकी मदद करते हैं अमर्चन बाठिया अंग्रेजों को ये बात पसंद नहीं आती है राजस्तान वासी क्योंकि भीका नेर का है साफ फांसी दे दी तो 18Bo 7 किरांति में जो पैसा दिया किरांथी विरोंको वी अम्रचन बांथिया न दिया इसलिए uB. रॉंती बांथिया कैल्ला है राज़स्तान के पहले सपूत थे जो 18Do 17 क्रांथियों में सहीद हुए और भारत प्रॉई copying मंगलबंड़.. इसलिए इन्हें राश्तान का मंगल पांडे भी कहते हैं तो जनम हुआ 17-13 विकानिर में सहीध हुए 1887 में 1887 किरांतियों का भामाशा कहेंगे राश्तान का पहला सपूतियों किरांतियों भी सहीध हुआ राश्तान का मंगल पांडे भी हम इन्हें कहेंगे अब आतिये सिर्ट दामोदर्दास राठी जैसे नाम से ही साथ यूप एचान होने सिर्ट हैं सिर्ट दामोदर्दास राठी रहने वाले पोखरण के थे 1884 मिन का जनम हुआ और 1918 में ये दुनिया छोड़के चले गए दोस्तों पैसे वाले थे आपने कृष्णा मिल्ष पढ कूलने सनातन धर्म खोलें गे नव भारत विद्यायले खोलें यह तो द्रामोदर्दास राठी दो विद्यायले बनाता है व्यावरंज्मिर में सविक्नियस प़ंधित भूल एक स्कूल और भारत विद्यायले वेशन और साब कहता है कि आप सहस्तर की करेंगे कि धुटनी किसका है तूटनी चाहिए मां की अध्यार से धन की कमि कहीं बादक नहीं भीसे कुणि पहुत कतं किसका है आफी दमदर दास घ्राठी का है तो इने सशब्रकान्ति का भामासा कहते हैं Wars आपको परीचे करवाते हैं से जम्रालाल बजाज से दोस्तों यह सेट जम्रालाल बजाज आपको दिखाई दे रहा है यह यह कासी के बास सीकर में पैदा होते हैं 1889 में वर्दा महाराष्ट के एक सेट थे रामदास उसकी विद्वा पत्नी बसंती के गोद चलेगे क्या कहा मैंने विद्वा पत्नी बसंती के गोद चलेगे तो सेट के गोद चलेगे वर्दा महाराष्ट में तो सेट भरंगे साब पैसे कमी नहीं रही इसलिए हमें जो भी आफश जब आर्थिक मदद मिलेगी हमें कहां से वर्दा महराष्ट से तो सिद्धी से बात हैं वहां जाएंगे इन्हों यह नहीं देखा मैं पैसा कहां दे रहा हूं इन्हों जहां जर्थ पड़ी वहां पैसा दिया इसलिए राजस्तान का भामाशा कहलाता है सेट जम्रादाल बज dos जैपूर परज्णा मंदल का पुनर गठन तो करते ही है है कि यहापूर पज़ा मंदल के पुनर गठन करते हैं हिंदी भाषा NICK कोουμεान की भाषा कहते ते राय बहाद्दूर की उपाधिदी उसे लोटा दिया मातमा गांदी जी के पाशोय पूते कह महत्मा गंधी जी के पास तो कहते हैं कि इनकी चाय ज्मलाल स्पूला माथ्मा गंदीजी काaison मैं कहते हैं मं तो गुलाम नंबर 4 वह सबसे पहले भारत देश घुलाम हुआ है सांग दूसरे पर रियाशत गुलाम हुई, तीसरे पे सीकर गुलाम हुई, मैं सबसे लाश्ट में गुलाम हुआ, तो इन्हें गुलाम नंबर हम लोग 4 भी कहता है, इन्होंने एक नारा भी लगाया था, हम लड़ाई के मद्य में पहुंच चुके हैं, हम लड़ाई के मद्य में पहुंच चु पूरा आपको राजवन सी त्यास आधुरू की त्यास के पीडियाब डाले वहां से एक साथ उसका प्रिंट निकाल ले बार-बार स्किर्ण शोट लेने वाली बीमारी मत छोड़ी आप लोग एक बार में उनका प्रिंट निकाल लेजी आप लोग हमारे साथ लगतार बैनी ब पर वाकिर रहेंगे तो इसको और आपको देखे जाएंगे जन्यवाद राम राम साब